शिव ठाकरे की मस्ती और बातों से निमृत कौर आहलूवालिया हुई इरिटेट। शिव ठाकरे के टोन की वजह से निमृत कौर आहलूवालिया हुई अपसेट। होता कुछ यूं है कि अर्चना और निमृत कौर आहलूवालिया डिस्कस कर रहे होते हैं। अर्चना की किचन ड्यूटी है और अर्चना निमृत से बोलती है कि वो शालीन के लिए चिकन तब बनाएगी जब शालीन उनकी शायरी सुनेंगे। निमृत स्माइल करती है और फिर वो बोलती है ठीक है। उसके बाद शिव ठाकरे निमृत के पास आते हैं और निमृत से पूछते हैं क्या हुआ, वो क्या बोल रही थी, और जिस टोन में शिव निमृत से बात करते हैं वो निमृत कौर आहलूवालिया को पसंद नहीं आया। निमृत कौर आहलूवालिया अपसेट होती है और वो गार्डन एरिया में अकेली बैठी होती है। शिव निमृत से पूछते हैं कि ऐसा क्या हो गया कि वो अपसेट है। इस पर निमृत बोलती है कि कभी कभी तू लिमिट क्रॉस करने लग जाता है और कुछ कुछ चीजें ऐसे टॉन्ट करता है जो मुझे पसंद नहीं आता है। साथ ही निमृत बोलती है कि मेरे पास भी ऐसी ढेर सारी चीजें जिसे अगर मैं बोलूंगी तो तुझे भी बुरा लग सकता है, लेकिन मैं नहीं बोलती हूँ क्योंकि मुझे पसंद नहीं है और मुझे सबसे ज्यादा बुरा टोन का लगता है। शिव निमृत को मनाने की कोशिश करते हैं लेकिन निमृत थोड़े टाइम के लिए अकेले रहना चाहती है। आपको क्या लगता है, क्या मस्ती और दोस्ती में शिव ठाकरे लिमिट क्रॉस चीजें बोल जाते हैं? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए और साथ ही टेलीविजन से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।